ना इधर ना उधर सुईदे मुद्दे पर नजर और क्या है आज की खबर आप देखना शुरू कर चुके हैं नियूजेटीन आपके पुनीत के साथ तो खबर मेडी लीज से जुड़ी हुई है और खबर ये है कि नेतन याहू जब अपने ही अवाम को संबोधित कर रहे थे जब नेतन याहू टीवी पर उनका भाशन प्रसारित हो रहा था जब नêteन याहू इसराइली जो मारे गए उनको शुर्धांजली दे रहे थे उस वक्त ये कहा गया नेतन याहू को कि आपको शर्मानी चाहिए किसके द्वारा कहा गया शेम आन यू के नारे लगे एक नहीं कई लोगों के द्वारा ये शेम आन यू के नारे लगाए गए क्यों लगाए गए इसकी हम बात करेंगे इसके अलावा गाजा की बात करेंगे जहां पर एक बार फिर से हमला किया गया और स्कूल को टार्गेट कर लिया गया इसके अलावा बात करेंगे एरान की भी और बात होगी अमरिका की तरफ से एरान को दी गई समझाईश की भी मेरे साथ मौजूद हैं मेरे स्योगी आनंद उनके पास चलते हैं और सबसे पहले गाजा के अपडेट की बात करते हैं और उसके बाद हम आएंगे शेम ऑन यू के उस बयान पर जो की नेतन यहू को कहा गया लेकिन पहले गाजा की बात अनंद वे गाजा में सबसे बड़ा हमला हुआ है आज और इसकूल पर ही दरतल पहले हम लोग की इस बात पर भी से करना नोटीस करना चीए कि इसकूल को ही क्यों इस्राईल टार्गेट कर रहा है और अस्पतालों को, स्कूलों को, मस्जिद को भी बिलकुल, तो पहले हम आज का अपडेट बता देते हैं कि आज हुआ क्या है गाजा में, गाजा में अल सती सरनार्थी है, उस पर गाजा ने हमला किया है, उस पर हमला किया है, और उस हमले में अस्मा स्कूल है, उस में सरनार टीन पत्रकार थे और करीब आपके पत्रकारों की भी मौत विया प्राइल का यह हमला पहले से चिताउनि दे करके हमला हुआ है और यह हमला हुआ है नौ पत्रकारों के आतंकियों के साथ दिने का अच्छा, मतलब ये पत्रकारों को टार्गेट किया गया बिल्कुल नहीं दरसल खवर ये है कि हमला इजराइल के इजराइल ने ये जो चेतावनी जारी की थी ऐलान के बाद ही जश्ट उसने कतर के नौ पत्रकारों को आतंकी के साथ, आतंकियों के साथ देने के इलजाम में यह हमला हुआ है अच्छा यह हमला हुआ है कि आतंकियों का साथ थे रहे आतंकी मतलब हमास के लोग तो उसमें ये तीन पत्रकार जो थे इसमें इस्थानी पत्रकार थे मतलब कि वो गाजा के ही तीन पत्रकार थे वही के लोग थे और पत्रकार थे उनकी मौत इसमें हुई है एक चीज़ और आपको बता दें कि ये एक तरफ हमले लगातार जा रही हैं लेबनान पर हमला बोल गया दरसल बार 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 ये सवाल उठता है कि इसराइल अस्पतालों को टार्गेट क्यों करता है इसराइल स्कूलों को टार्गेट क्यों करता है इसराइल मस्जिदों को टार्गेट क्यों करता है और ये बार बार एक नरेटिव जो है वो पहुंचाने के कोशिश की ज जो है वो ऐसा दुरदान्त है जो कहीं पर भी हमला बोल सकता है किसी को भी बक्षने के मोड में नहीं है बिल्कुल लेकिन ये जो गाजा पर गाजा पर जो हमला कर रहा है इसकूल और अस्पतालों पर इसलिए गाजा के अस्पताल और इसकूल पर किया जा रहा है क्योंकि हमा अच्छाले ने टो लिए आप लोग यहां महांड़ी आ पर जिसके घर, आचा, वह जो कैम्प पर हमला हो रहा है, इस्कूल को ही कैम्प तो ये खुल मिलाकर कि इसराइल की तरफ से एक तो निरेटिव ये सैट किया जा रहा है कि आहम लोगों को निशाना बनाया जा रहा है इसराइल की तरफ से और आहम लोगों को बक्षा नहीं जा रहा है लेकिन इसराइल की तरफ से भी एक मेसेज इसके जरीए देने की हो रही है कि इन आम लोगों को ढाल बना कर इस्तमाल कर रहा है कौन हमास इस्तमाल कर रहा है लबनान में जो हिजबुला है वो इस्तमाल कर रहे हैं क्योंकि दक्षिणी लबनान में तार्गेट किया गया है उसमें भी बहुत सारे इस्राइलियों को नुक्सान साना पड़ा है लेकिन हम लोग गाजा के इसलिए बात करेंगे कि वो जो अस्पताल और उसमें क्या बोलते हैं इसकूल है इसको आज इसलिए मैं फोकस पर रख रहा हूं क्योंकि उसमें जो मरे है साथ छे फिलिस्तिनी वह आम नागरिक थे हैं अच्छा उनके पहले से घर वह विखर चुके हैं घर से जुदा हो चुके हैं अब करना क्या है मुझे कि इधर भागे लेबनान भागे कि इधर वागे सीरिया जाएं कैसे जाएं कहां जाएं मैंतलब एक आम व्यक्ति के लिए आम नागरिक के अगर लियाज से सोचा जाए तो उसके सामने कितनी मुश्किले कितनी परिशानिया अपने परिवार को लेकर एक आम व्यक्ति जो सबसे पहले अपने परिवार की फिक्र करता है उसक इस दुनिया में किस जगा पर हम रह रहे हैं जहां पर इनसानी इनसान के खून का प्यासा हो चला है लेकिन इस बीच एक खबर और आई और वो आई कतर से कि कतर कोशिश कर रहा है कि थोड़े समय के लिए ही वो युद्ध विराम या जिसे कहते हैं सी स्पायर हो जाए इस बीच आपको एक बात बताएं कि ये बड़ा चला कर जो हमला हुआ उसकी बात एक तरफ हो रही है दूसरी तरफ कच्छे तेल के दाम जो है वो गिर गए और यह बड़ा दिल्चस्क बिलकुल अचा कच्छे दाम बढ़ जाने चाहिए तेल के हमले के बाद यह गिर गए असल में दरसल में एक अप्टूबर को जो इरान ने हमला किया था इसराइल पर तो उसको देखते हुए इसराइल पलटवार करेगा उसको पलटवार होगा इजराइल जो हमला करेगा वो तेल के भंडार पर करेगा परमाडू किंद सर्यंतर जहां पर उनकी तैयारियां हो रही है परमाडू निकुलियर पावर लेकिन उसके उपर हमला नहीं हुआ तब जाकर के अब उस तेल के दाम को वापस जो पहले थे वो वा दूसरी खबर यह है कि कातर कोशिश कर रहा है युद्विराम हो जाए लेकिन तीसरी खबर एक और है और वो है इसराइली डिफेंस सिस्टम से जुड़ी हुई क्या खबर है इसको हम आनन से समझते हैं कि कुछ नया लेजर बिलकुल असल में इसराइल ने पांसु मिलियर डॉलर की बड़ी डिफेंस डिल की है अमेरिका से यह तो अभी इसको पब्लिकली नहीं किया गया लेकिन इसके तहद इसराइल को लेजर गाइडेंट एयर डिफेंस सिस्टम मिलेगा और यह एक साल के अंदर में मिल जाएगा अच्छा यह काम क्या करेगा जब इसराइल हम यह इसलिए भी है क्योंकि अभी एक खबर सामने आई थी कि हिजबुला और इरान इस बात की कोशिश में हैं और इस बात की तयारी में लगे हैं कि इसराइल के ओपर हमला जब किया जाए तो एक साथ हजारों मिसाइलों को दाग दिया जाए ताकि उसका डेविट सिलिंग स सिस्टम के जरिये और वहां से अगर कोई मिसाइल चूटी तो उस मिसाइल को मार गिराने के लिए यहां से भी एक रॉकेट या मिसाइल छोडनी पड़ती है और इसको हवा में मार गिराया जाता है लेकिन यह जो है वो बड़ा खर्चीला है और आपके पास भी उतनी किसे करेंगे दूसरा गाजा से एक और अपडेट आ रहा है वहां पर मौजूदा हेल्थ जो अपीसर है उनका बयान आया है मैं उनको कोट करता हूं उन्होंने बोला कि पिछले साल अप्टूबर में गाजा पट्टी में जारी इस्राइल हमलों में मर्ने वालों की फिलिस्ति की मौत हुई है यह जो आकड़ा है बहुत बड़ा आकड़ा है करीब एक साल के अंदर में इतनी लोगों की मौत हुई है तो एक तो यह हो गया अब हम लोग चलते हैं दूसरे मुद्दे पर जो दूसरा पॉइंट है हम लोगों का दूसरा पॉइंट यह है कि इस्राइल ज बिस्ताफित मतलब जिनके घर सब कुछ तबाह हो गया है, बेघर हो गया है, ना खाने के लिए है, ना रहने के लिए जगा बचे, उसको अम लोग बिस्ताफित सब दिया गया है, तो वो लोग बिस्ताफित हो गया है, तो इस बिस्ताफित होने के बाद से अब लेबनान में टार्गेट की लिया रहा एक देखिए एक बड़ी बात यह है और इसके अलावा जब 42,000 फिलिस्तीनियों के मारे जाने की बात होती है जिसमें जाहिर से बात है कि हमास के कमांडर्स भी हैं और हमास के लोग भी हैं हमास के लाडाके भी हैं लेकिन एक चीज़ आप और बताते गया था क्योंकि एक साल हो गया और इसमें कई इसराइलियों की भी मौत हुई है और उन इसराइलियों को श्रद्धानजली देने के लिए कारिक्रम रखा गया था लेकिन इसमें बेंजमिन नितन यहू के खिलाफ लगे हैं नारे और नारे लगाए गए शेम ऑन यू के किस किसके द्वारा लगाए गए ये आनन से समझते हैं किसके द्वारा और क्यों लगाए गए गए बिल्कुल देखें ये जो बेंजमिन नेतनियाहू संबोधित कर रहे थे इस दौरान मतलब लाइप परशारन चला था इसी दौरान कुछ लोग और ये कुछ लोग उन्हीं के ल लोग मर चुके हैं जिनके अपने मार गए और अपने बंदक अबंदक को कौन है जो हमस के कब्जे में हैं तो लोगो वो लोग लाइप परसारं के दौरान विंजमिन नेतनियाहू का बिरोत किया है और उन्होंने बॉला है कि से कौत है श्यम आनि यू है यह वार चल रहा है और वार में कई कमजोरी है बात यह नहीं है बात यह है कि जब हमाज के लड़ाके दाखिल हुए थे घाजा से इसराइल में दाखिल हुए थे तो यह लूप फोल किसका यह गल्ती किसकी यह बंजमिन तनियाहू की गलती बताई जा रही है, वहां के लोगों के दोरा, कि ये सारी गलती आपकी है, और इसकी वज़स है, ये नोबता है कि हमारे लोग मारे जा रहे हैं, तो वार में जो situation बन रही है, उसके लिए बेंजामिन नियाहू की विरोद नहीं किया जा रहा है, लेकिन उन को अगल चाहिए वहां तो नहीं है उसमें जो बंदक मारे गए थे शुरंग का भी वीडियो वाराइल से कि यहां पर लोगोको यह जानकारी आई वही चपता लगाया था जब वह इसराइली बंदक को के करीब पहुंचने वाले थे उनको छोड़ाने के लिए तो यहया सिन्वार वहीं पर मौझूद था और उसी ने वहीं से कुछ चीजें पता चली थी क्लूव वहीं से मिले थे और इसलिए यहया सिन्वार को फिर बात में पकड़ कर अमास की चीफ को धेर कर दिया, इसराइल की तरफ से यह दावा किया बिल्कुल लेकिन बयंजीमिन नेतन यहों जो है, वह अपने लोगों के लिए लर्द रहे हैं पलट वार भी कर रहे हैं इसके बावजोद उनको अपने लोगों का ही सामना करना पड़ा है, अपने लोगों के परदर्सन का, अपने लोगों का बिरोध का बिल्कूल, और ये जो लाको लोगों की जो प्रोटेश्ट थी बिते कुछ दिन पहले जो वायरल भी हुआ था, वो एक ब्रीज पर लोग बिल्कूल वो तस्वीर भी सामने एक चीज और आपको बता दें कि एरान के सुप्रीम लीडर जो है आयातुल्ला अले खाम नहीं उनसे जुड़ी हुई दो घबर आ रही है एक तो यह कि उनकी तबियत नासाज है और माना यह जा रहा है कि उनके बेटे को उतरा अधिकारी बनाया जा सकता है और दूसरी तरफ उनके एक्स पर बनाय हुए अकाउंट के बारे में खबर है असल में यह दो दिन पहले जो इरान के सुप्रीम लीडर है उन्होंने एक एक्स पर अपना प्रोफाइल बनाया था जिसको जो एक्स के मालिक है एलन मक्स उन्हें यह चीज बहुत ही खराब लगा कि क्या लगा उन्हें उस एकाउंट पर उनके मैंने सुना कि केबल दो ही पोस्ट किये थे और दोनों पोस्ट किसके युद्ध के सम्मंदित थे युद्ध के सम्मंदित में ही दोनों पोस्ट थे और उनके एकाउंट को अब बंद कर दिया गया है किसके तरफ से एलेन मस्क के तरफ से मनलब की एक्स के तरफ से खुद ही बंद कर दिया गया है ये बहुत मनलब की एक तरीके से पूरे एरान की जो है की लेगिन वो एक पॉलिसी के तहत होता भी है दरसल सोशल मीडिया पर अगर आप ऐसा कुछ लिखते हैं तो इस प्रकार का ऐसे खबरे भी आती हैं कि अगर किसी ने कुछ लिखा तो या तो उस अकाउन को सस्पेंट कर दिया जाता है या उस तर्मिनेट उस अकाउन को कर दिया जाता है इसके बारे में और चीज़े निकल कर सामने आएंगी बेराल अगर और कुछ पॉइंट्स हैं तो हम बिल्कुल ये जितनी भी हम लोग मुद्दों पर फोकस किये हैं ये अभी तक के अपडेट हैं और मैं आज बता देता हूँ अभी कि आज कितने दिन हुए हैं इजराइल और हमास युद्ध जो चल रहे हैं टोटल आज 387 दिन ह हो चुके हैं ये लड़ाई शुरू ही थी साथ अप्टूबर 2023 को तो ये जो 387 दिन है ये इजराइल हमास लेबनान सब के लिए भारी रहा है आने वाले दिन क्या अब सीसफायर होता है कतर का है बहुत सारे देश चारे हैं कि सीसफायर हो जाए और ये जो युद्ध है समा सबसे बड़ी बात की एरान की तरफ से भी एरान की तरफ से भी एका गया कि हमारे बस थाकत तो है पलटवार करने की अमेरिका की तरफ से भी कहा गया लेकिन एरान की तरफ से भी कहा गया कि गाजा और लेबनान में शांती होनी चाहिए ये पलटवार करने से ज्यादा इसराइल की जो खुफिया एजिंसी है मुसाद उसके लोग भी मौजूद है और भी लोग मौजूद है वहाँ पर इसको लेकर बादचीद भी चल रही है ये भी माना जा रहा है कि एक नया डिफेंस सिस्टम जो है वो इसराइल खरीदने के तैयारी में है बहुत बड़ा वो है विश्व युद्द से जोड़ी हुए खबर इसको लेकर तमाम भविश्वाणिया की गई है चाहे बाबा वेंगा की बात हो या नासरे दमस की बात हो इस पर एक अलग वीडियो हम बनाएंगे और उस पर हम चर्चा भी करेंगे लेकिन उसमें ये जरूर बताया गया है कि कहीं न कहीं इसकी शुरुआत जो है वो यहीं से हो गई याने की मिडिल इस्ट से होती हुए नजर आती है लेकिन क्या ये वाकई में सच है इसका वीडियो हम बनाएंगे आने वाले दिनों में आप जरूर देखिए लेकिन फिलहाल आज की चर्चा में यहीं तक देखिए नबस्कार आने वा नमस्कार